दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे हिंदी की प्रमुख रचनाएं एवं रचनाकार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और NET JRF के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम उनकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप प्रश्नों को आसानी से समझ सकें और कुछ अतिरिक्त तथ्यों को भी तैयार कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं हिंदी की प्रमुख रचनाएं एवं रचनाकार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन। पहला प्रश्न है दोस्तों, रामकृष्ण परमहंस के जीवन को लक्ष्य करके लिखी गई पुस्तक हलचल के पंख के लेखक कौन हैं, आपको बताना है। ऑप्शंस हैं आपके, देखिए रामचंद्र तिवारी, मोहन अवस्थी, कृष्ण बिहारी मिश्र या कुबेरनाथ राय। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option B Mohan Awasthi. दोस्तों आप जान लीजिए कि रामकृष्ण परमहंस के जीवन को लक्ष्य करके लिखी गई पुस्तक हलचल के पंख के लेखक मोहन अवस्थी हैं और यह उनके अनुगीतों का संग्रह है। अगला प्रश्न है, प्राकृत पैंगलम के रचयिता कौन हैं, आपको बताना है। तो आप जानते भी होंगे दोस्तों, प्राकृत पैंगलम जो है इसमें प्राकृत और अपभ्रंश की स्फुट रचनाएं संग्रहित हैं और ये छंद शास्त्र संबंधी पुस्तक है। इस ग्रंथ का संग्रह काल सामान्यतः चौदहवीं शताब्दी का पूर्वार्ध माना जाता है और सुनीति कुमार चटर्जी इसे पंद्रहवीं शताब्दी के आरंभ का संग्रह ग्रंथ कहते हैं। और आप जान लीजिए कि यह ग्रंथ किसी एक व्यक्ति ने नहीं लिखा है तथा अभी तक इसके संग्रहकर्ता का भी पता नहीं चला है, जो कि शोध का विषय है। और आप जान लीजिए कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार लक्ष्मीधर ने इसका संग्रह किया था, जबकि प्राकृत पैंगलम में बब्बर, विद्याधर, उज्जल, हरिव्रत आदि विद्वानों की रचनाएं संग्रहित हैं। प्राकृत पैंगलम के टीकाकार वंशीधर हैं और इस प्रकार ये जो प्रश्न है ये त्रुटिपूर्ण है क्योंकि संग्रह ग्रंथ के रचयिता नहीं संग्रहकर्ता होते हैं। तो अगर आप देख लीजिए कि प्राकृत पैंगलम के टीकाकार पूछा जाए तो इसमें वंशीधर होगा, लेकिन इसके रचयिता के बारे में अगर जो पूछा जाए तो कोई भी उत्तर इसका सही नहीं होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ज्ञान बोध किसकी रचना है, आपको बताना है। सुंदरदास, मलूकदास, रज्जब जी या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है संत मलूकदास। दोस्तों ज्ञान बोध मलूकदास की रचना है और मलूकदास के अन्य प्रामाणिक ग्रंथों में रतन खान, भक्त वत्सावली, भक्ति विवेक, ज्ञान परोक्ष, बारह खड़ी, राम अवतार लीला, ब्रज लीला, ध्रुव चरित्र, विभव विभूति, सुख सागर और स्फुट पद हैं। तो याद रखिएगा ज्ञान बोध, भक्त विवेक, ज्ञान परोक्ष ये सभी रचनाएं संत मलूकदास की हैं।
अगला प्रश्न है कि भक्ति विवेक निम्नलिखित में से किसकी रचना है? तो सही उत्तर है मलूक दास की रचना है भक्ति विवेक। अगला प्रश्न है दोस्तों, बुद्ध चरित के रचनाकार की इनमें से एक और कृति है, वो है। देखिए, मुद्रा राक्षस, प्रतिज्ञा यौगंधरायण, हनुमान नाटक और सौंदरानंद। तो इसमें से आपको बताना है कि बुद्ध चरित के रचनाकार की इनमें से एक कृति कौन है? तो ये है सौंदरानंद। और दोस्तों ये अश्वघोष की कृति है। आप जान लीजिए कि बुद्ध चरित महाकवि अश्वघोष की कवित्व कीर्ति का आधार स्तंभ है और 28 सर्गों में विरचित इस महाकाव्य के द्वितीय से लेकर त्रयोदश सर्ग तक तथा प्रथम और चतुर्दश सर्ग के कुछ अंश ही मिलते हैं। बुद्ध चरित के अलावा अश्वघोष रचित अन्य रचनाओं में सौंदरानंद, सारिपुत्र प्रकरण तथा राष्ट्रपाल जो हैं दो रूपक हैं और इसके अतिरिक्त अश्वघोष का जातक की शैली पर लिखित कल्पना मंडितिका कथाओं का संग्रह है। तो याद रखिएगा दोस्तों, बुद्ध चरित और सौंदरानंद ये अश्वघोष की रचनाएं हैं। देखिए अगली कृति है भाषा हनुमनाटक। देखिए भाषा हनुमनाटक के रचयिता कौन है? तो सही उत्तर है हृदय राम। देखिए दोस्तों, भाषा हनुमनाटक के रचयिता हृदय राम हैं और प्राणचंद चौहान ने रामायण महानाटक की रचना की है। रामानंद आकाश धर्मागुरु कहे जाते हैं। इन्होंने सभी जाति धर्म के लोगों को अपना शिष्य बनाकर एक धार्मिक रूढ़ि का खंडन किया और सगुण भक्ति काव्य धारा में रामाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि के रूप में तुलसीदास जाने जाते हैं और तुलसीदास के गुरु नरहर्यानंद थे। अगला प्रश्न है, रामायण महानाटक के लेखक कौन हैं? आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों प्राणचंद चौहान, ये रामायण महानाटक के लेखक हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, ये महत्वपूर्ण कृति है प्रवासी के गीत के रचनाकार कौन हैं? आपको बताना है। नरेंद्र शर्मा, हरिवंश राय बच्चन, भगवती चरण वर्मा या हरिकृष्ण प्रेमी। तो सही उत्तर है नरेंद्र शर्मा। दोस्तों नरेंद्र शर्मा की रचना है प्रवासी के गीत। इनके अन्य प्रमुख कविता संग्रह में प्रवासी के गीत, मिट्टी और फूल, अग्निशस्य, प्यासा निर्झर, मुट्ठी बंद रहस्य, मनोकामिनी, द्रौपदी, उत्तर जय सुवर्णा इनके प्रबंध काव्य हैं। अगला प्रश्न है, औरत की बोली के कृति के रचनाकार कौन हैं? तो सही उत्तर है दोस्तों औरत की बोली कृति के रचनाकार जो हैं वो गीता श्री हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। गीता श्री की अन्य रचनाओं में कहानी संग्रह प्रार्थना के बाहर, कविता जिनका हक, स्त्री विमर्श में स्त्री आकांक्षा के मानचित्र, शोध में सपनों की मंडी जो कि आदिवासी लड़कियों की तस्करी पर आधारित है, और देह राग जो कि बैगा आदिवासियों की गोदना कला पर एक सचित्र शोध पुस्तक है।
अगला प्रश्न है, किले में औरत किस कवि की कविता है? तो सही उत्तर है रघुवीर सहाय। दोस्तों, किले में औरत प्रयोगवादी कवि रघुवीर सहाय की कविता है और रघुवीर सहाय अज्ञेय द्वारा प्रकाशित दूसरे तार सप्तक के महत्वपूर्ण कवि हैं। और आप जान लीजिए अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं अगर जो हम रघुवीर सहाय की देखें तो इनमें काव्य में सीढ़ियों पर धूप, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो और लोग भूल गए, कहानी संग्रह में रास्ता इधर से है और कविताओं में रामदास, अधिनायक, कोई एक माता दीन और हमारी हिंदी ये प्रमुख हैं। अगला प्रश्न है, मनबोध मास्टर की डायरी के लेखक कौन हैं? तो उत्तर है विवेकी राय। दोस्तों, विवेकी राय गंवई यानी गांव के रंग में रंगे हुए सहज और आस्तिक रचनाकार हैं। उन्होंने अनेक विधाओं में रचना की है। वे एक साथ कवि, कथाकार, निबंधकार और रिपोर्ताज लेखक हैं। मनबोध मास्टर की डायरी डॉक्टर विवेकी राय की रचना है। अगला प्रश्न है, स्नेह लीला के रचयिता कौन है? रैदास, पीपा, विष्णुदास या फिर बेनी? तो सही उत्तर है स्नेह लीला विष्णुदास की रचना है। महाभारत कथा और स्वर्गारोहण भी विष्णुदास की अन्य रचनाएं हैं। दोस्तों, विष्णुदास के कृष्ण लीला संबंधी दो काव्य उपलब्ध हुए हैं, रुक्मिणी मंगल और स्नेह लीला। स्नेह लीला में कृष्ण को अपना ब्रज संबंधी बाल्यकाल स्मरण आता है और वह उद्धव को गोपियों के लिए संदेश देकर ब्रज भेजते हैं। इसी तरह अगर जो आप देखें तो रुक्मिणी मंगल में कृष्ण रुक्मिणी विवाह की कथा है और विष्णुदास के ये दोनों काव्य कृष्ण और राम काव्यों के प्रेरक हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित कौन सी पुस्तक हजारी प्रसाद द्विवेदी ने नहीं लिखी है? अशोक के फूल, कबीर, नया साहित्य या फिर कुटज? तो आप जान लीजिए अशोक के फूल, कबीर और कुटज हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचनाएं हैं। नया साहित्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना नहीं है। आप देखिए अशोक के फूल, कुटज और कबीर हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित पुस्तकें हैं। इसमें अशोक के फूल और कुटज निबंध संग्रह और कबीर आलोचनात्मक ग्रंथ हैं। नया साहित्य यशपाल, रामविलास शर्मा, शिवदान सिंह चौहान, प्रकाश चंद्र गुप्त के संपादक मंडल और नरेंद्र शर्मा, अमृतलाल नागर, रमेश सिन्हा और शमशेर बहादुर सिंह के संपादकत्व में प्रकाशित पत्रिका रही है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अन्य कृतियों में आप देखिए निबंध संग्रह कल्पलता और विचार और वितर्क, आलोक पर्व और विचार प्रवाह, ये निबंध संग्रह हैं। और इनके इतिहास ग्रंथ और आलोचनात्मक कृतियों में हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास और मध्यकालीन बोध का स्वरूप, ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की दोस्तों ये ऐतिहासिक और जो है आलोचनात्मक कृतियाँ हैं।
अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखा गया है? तो डॉक्टर सुमन राजे। ये महत्वपूर्ण पुस्तक है, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास डॉक्टर सुमन राजे द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और सुमन राजे द्वारा लिखित अन्य पुस्तकों में कविता, सपना और लाश घर, चौथा सप्तक, उगे हुए हाथों में फूल, यात्रा देश, 21वीं सदी का गीत, आलोचना और साहित्य इतिहास, संरचना और स्वरूप, काव्य रूप संरचना, उद्भव और विकास और नाट्य शिल्प, रचना की कार्यशाला आदि ये डॉक्टर सुमन राजे की कृतियाँ हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, उनकी आलोचना की प्रमुख विशेषता है उनकी अनाविल दृष्टि और निर्मल विवेचन। ये कथन किस आलोचक के प्रति है? तो सही उत्तर है ये विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की आलोचना की प्रमुख विशेषता है, उनकी अनाविल दृष्टि और निर्मल विवेचन। इनकी प्रमुख रचनाओं में हिंदी साहित्य का अतीत, सामयिक इतिहास, घनानंद कवित, वांग्मय विमर्श आदि हैं। इन्हें चंद्रशेखर आजाद का घनिष्ठ मित्र माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास ग्रंथ के लेखक कौन हैं? आप जानते भी हैं दोस्तों, हिंदी साहित्य के दूसरे इतिहास ग्रंथ के लेखक डॉक्टर बच्चन सिंह हैं। आप देखिए, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास हिंदी के मूर्धन्य आलोचक और चिंतक डॉक्टर बच्चन सिंह की महत्वपूर्ण पुस्तक है। इन्होंने आदिकाल को अपभ्रंश काल कहा है। आधुनिक काल का प्रारंभ अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम से मानते हुए इस काल का उपविभाजन नवजागरण युग, स्वच्छंदता युग और उत्तर स्वच्छंदता युग के नाम से किया। उत्तर स्वच्छंदता युग के अंतर्गत प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता और उत्तर आधुनिकतावाद का विवेचन मिलता है। दोस्तों, डॉक्टर बच्चन सिंह की अन्य कृतियों में बिहारी का नया मूल्यांकन, क्रांतिकारी कवि निराला, आलोचक और आलोचना, रीतिकालीन कवियों की प्रेम व्यंजना, समकालीन साहित्य और आलोचना की चुनौती, हिंदी नाटक, हिंदी आलोचना के बीज शब्द दोस्तों, ये डॉक्टर बच्चन की अन्य महत्वपूर्ण कृतियां हैं। अगला प्रश्न है, a history of Hindi literature के लेखक कौन हैं? देखिए, Frank E K, Max Muller, George Abraham Grierson या फिर रामचंद्र शुक्ल। तो सही उत्तर है दोस्तों Frank E K. A history of Hindi literature के लेखक फ्रैंक ई के हैं। भारत में यह 1920 में कलकत्ता एसोसिएशन प्रेस द्वारा प्रकाशित की गई थी और ये अंग्रेजी भाषा में लिखी गई है। अगला प्रश्न है, a sketch of Hindi literature के लेखक कौन है, आपको बताना है। तो एडविन ग्रीव्ज। याद रखिएगा दोस्तों, a sketch of Hindi literature के लेखक एडविन ग्रीव्ज हैं और इसका प्रकाशन सन 1917 में हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, आलसियों का कोड़ा किसकी रचना है? लल्लू लाल, मुंशी सदासुखलाल, सदल मिश्र या सितारे हिंद? तो सही उत्तर है सितारे हिंद। आलसियों का कोड़ा के रचनाकार राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं। इनकी अन्य रचनाओं में राजा भोज का सपना, वीर सिंह का वृत्तांत, भूगोल हस्तामलक, वामा मनोरंजन, मानव धर्मसार, उपनिषद सार, योग वशिष्ठ आदि हैं। तो याद रखिएगा, आलसियों का कोड़ा राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना है।
अगला प्रश्न है, उन्होंने सामान्य हृदय तत्व की सृष्टिव्यापी भावना और मनुष्य और पशु पक्षी सबको एक जीवन सूत्र में बद्ध देखा है, ये किसके बारे में कहा गया है? तो सही उत्तर है ये जायसी के बारे में ये कथन कहा गया है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जायसी ने सामान्य हृदय तत्व की सृष्टि व्यापिनी भावना द्वारा मनुष्य और पशु पक्षी सबको एक जीवन सूत्र में बद्ध देखा है। अगला प्रश्न है, विद्यापति की कविता का स्थापत्य श्रृंगारिक है, उसे आध्यात्मिक कहना खजुराहो के मंदिरों को आध्यात्मिक कहना है, इन पंक्तियों के लेखक कौन हैं? देखिए, इसमें महत्वपूर्ण आलोचकों के नाम दिए गए हैं, बच्चन सिंह, रामचंद्र तिवारी, डॉक्टर रामविलास शर्मा और डॉक्टर विष्णुकांत शास्त्री। तो सही उत्तर है option A, doctor Bachchan Singh. दोस्तों, डॉक्टर बच्चन सिंह के अनुसार विद्यापति की कविता का स्थापत्य श्रृंगारिक है, उसे आध्यात्मिक कहना खजुराहो के मंदिरों को आध्यात्मिक कहना है। और रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के पदों को भी। और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार विद्यापति श्रृंगार के वाक रस सिद्ध कवि हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप देख लीजिए कि इनमें संदेह नहीं है कि कबीर को राम नाम रामानंद से प्राप्त हुआ, पर आगे चलकर कबीर के राम रामानंद के राम से भिन्न हो गए, ये किसका कथन है आपको बताना है। ऑप्शन देखिए, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा या परशुराम चतुर्वेदी। तो सही उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। दोस्तों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने ग्रंथ हिंदी साहित्य के इतिहास में लिखा है, इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर को राम नाम रामानंद से प्राप्त हुआ, पर आगे चलकर कबीर के राम रामानंद के राम से अलग हो गए हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंडी चरित्र किसकी विशिष्ट साहित्यिक रचना है? गुरु गोविंद सिंह, अर्जुन सिंह, रामदास या अंगद? तो सही उत्तर है गुरु गोविंद सिंह। दोस्तों, चंडी चरित्र गुरु गोविंद सिंह की विशिष्ट साहित्यिक रचना है। इनकी रचनाओं के संग्रह का नाम दशम ग्रंथ है। इसमें सोलह रचनाएं संकलित हैं। इनकी शैली ओजस्विनी है और गुरु जी की रचनाओं में वीर रस की प्रधानता है। अगला प्रश्न है, कबीर के बीजक पर रची गई त्रिज्या टीका किसकी है? देखिए, पूरन दास, जगजीवन दास, भगवान दास या पलटू साहब। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए पूरन दास। पूरन दास अमर साहब के शिष्य सुखलाल साहब के शिष्य थे। उन्होंने वैराग्य शतक नामक ग्रंथ की रचना की। तत्पश्चात उन्होंने निर्णयसार और बीजक की त्रिज्या टीका की रचना की है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहारी सतसई की टीका लाल चंद्रिका नाम से किसने की है, आपको बताना है। तो देखिए, बिहारी सतसई की टीका लाल चंद्रिका नाम से लल्लू लाल की है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। आप देख लीजिए, बिहारी सतसई की टीका लाल चंद्रिका के नाम से लल्लू लाल ने लिखा है, पर इनका उल्लेख छत्र प्रकाश के रचयिता के रचयिता लाल के विवरण में भी है और साथ ही इसके रचयिता और अन्य कवि लाल की भी कल्पना कर ली गई है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन घनानंद की रचना नहीं है, आपको बताना है। देखिए, प्रिया प्रसाद, भावना प्रकाश, प्रीति पावस या पक्षी विलास। तो सही उत्तर है पक्षी विलास। पक्षी विलास दोस्तों घनानंद की रचना नहीं है। प्रिया प्रसाद, भावना प्रकाश, प्रीति पावस घनानंद की रचनाएं हैं, पक्षी विलास इनकी रचना नहीं है। घनानंद की प्रमुख रचनाओं में सुजान हित, आप देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, सुजान हित, इश्क लता, वियोग वेल या वियोग वेलिका, प्रीति पावस, यमुना यश, वृंदावन सत, कृष्ण कौमुदी, सरसवंत और प्रेम पत्रिका, ये घनानंद की प्रमुख रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, कालिदास हजारा की रचना किसके द्वारा की गई है? तो आप बताइए, कालिदास हजारा की रचना कालिदास द्वारा की गई है और रीतिकाल कवि कालिदास ने कालिदास हजारा की रचना की है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सुंदरी तिलक में रीतिकालीन कवियों का संकलन किया है। दोस्तों, कालिदास का पूरा नाम कालिदास त्रिवेदी था और कहा जाता है कि ये जम्बू नरेश जोग सिंह के यहाँ रहते थे। उनके लिए विक्रम संवत सत्रह सौ उनचास में इन्होंने वर वधु विनोद की रचना की। ये नायिका भेद और नख सिख वर्णन का ग्रंथ है और बत्तीस कवित्तों की इनकी एक छोटी पुस्तक देख लीजिए जंजीरा बंद भी है, जिसमें कि कुल बत्तीस कविंद हैं। अगला प्रश्न है, श्रृंगार लतिका के रचयिता कौन है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, श्रृंगार लतिका के रचयिता द्विजदेव हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। द्विजदेव के तीन ग्रंथों की चर्चा की जाती है, श्रृंगार लतिका, श्रृंगार बत्तीसी और श्रृंगार पच्चीसी। रामचंद्र शुक्ल ने तीसरे ग्रंथ को स्वतंत्र मानकर ही दो ही ग्रंथ माने हैं और श्रृंगार लतिका की सौरभ नामक टीका महाराज प्रताप नारायण सिंह ने लिखी है। और देखिए, द्विजदेव के काव्य गुरु बलदेव सिंह थे। अगला प्रश्न है, हालात ए कन्हैया किसकी रचना है, आपको बताना है। पूरन भगत, विद्यापति, अमीर खुसरो या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है हालात ए कन्हैया अमीर खुसरो की रचना है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, इनके द्वारा नजरान ए हिंदी नामक एक और ग्रंथ की रचना का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, हिंदी नवरत्न के लेखक कौन हैं, आपको बताना है। तो आप जानते भी हैं दोस्तों, हिंदी नवरत्न के लेखक मिश्र बंधु हैं। और मिश्र बंधु देखिए, गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र, ये मिश्र बंधुओं के तीन तीन भाई हैं। मिश्र बंधुओं में हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से बीसवीं सदी का प्रथम चरण अत्यंत महत्वपूर्ण है और इस काल में जिन विद्वानों ने सक्रिय भूमिका निभाई उसमें मिश्र बंधुओं का नाम सर्वोपरि है। हिंदी नवरत्न और मिश्र बंधु विनोद तीनों भाग 1913 में मिश्र बंधुओं की रचना है। हिंदी नवरत्न समालोचनात्मक ग्रंथ है जिसमें नौ कवियों को स्थान दिया गया है। ये हैं गोस्वामी तुलसीदास, सूरदास, महाकवि देवदत्त या देव, महाकवि बिहारीलाल, त्रिपाठी बंधु भूषण और मतिराम, महाकवि केशवदास चंदबरदाई और भारतेंदु हरिश्चंद्र।
अगला प्रश्न है, हिंदी नवरत्न एक आलोचनात्मक कृति है जिसके आलोचक रचनाकार कौन है? तो सही उत्तर है मिश्र बंधु। मिश्र बंधु दोस्तों तीन भाई हैं, इसमें आप जानते हैं कि गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी मिश्र, और इन्हीं की रचना है हिंदी नवरत्न। अगला प्रश्न है, माधव विलास के रचनाकार कौन हैं? आपको बताना है। लल्लू लाल, सदल मिश्र, राम प्रसाद निरंजनी या सदा सुखलाल। तो सही उत्तर है दोस्तों माधव विलास के लेखक जो हैं वो लल्लू लाल हैं। माधव विलास 1817 में रचनाकार लल्लू लाल की कृति है। इनकी अन्य प्रमुख रचनाओं में सिंहासन बत्तीसी, वैताल पच्चीसी, मधुनल शकुंतला और प्रेम सागर इत्यादि हैं। और आप जान लीजिए सदल मिश्र ने चंद्रावती तथा नासिकेतोपाख्यान को संस्कृत से खड़ी बोली में अनुदित किया है और राम प्रसाद निरंजनी ने योग वशिष्ठ और सदा सुखलाल ने सुख सदा सुखलाल ने सुख सागर की रचना की है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहारी विहार नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? ऑप्शन देखिए, काशीनाथ खत्री, बिहारी, राधिका चरण, राधाचरण गोस्वामी या पंडित अंबिका दत्त व्यास। तो सही उत्तर है बिहारी विहार नामक ग्रंथ के रचयिता पंडित अंबिका दत्त व्यास हैं। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने पंडित अंबिका दत्त व्यास को ब्रज भाषा का अच्छा कवि माना है। इन्होंने बिहारी के दोहों के भाव को विस्तृत करने के लिए कुंडलियां छंद में बिहारी विहार नामक एक बड़ा काव्य ग्रंथ लिखा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मोचीराम तथा पटकथा के लेखक कौन है? तो याद कर लीजिए धूमिल। धूमिल का पूरा नाम सुदामा पांडे धूमिल है दोस्तों। और मोचीराम और पटकथा ये सुदामा पांडे धूमिल की कविताएं हैं। इनकी अन्य कविताओं में मैंने घुटने से कहा, हरित क्रांति, उसके बारे में कुछ सूचनाएं, हर तरफ धुआं है, रोटी और संसद, भेंट, गांव, घर में वापसी आदि है। और याद है, याद रखिएगा दोस्तों, संसद से सड़क तक, कल सुनना मुझे, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र इनके कविता संग्रह हैं। अगला प्रश्न है, संसद से सड़क तक के रचनाकार कौन हैं? तो धूमिल, सुदामा पांडे धूमिल दोस्तों संसद से सड़क तक के रचनाकार हैं। मोचीराम कविता के रचयिता कौन हैं? तो ये हैं धूमिल, याद रखिएगा, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, धूमिल की रचनाएं कौन सी हैं? तो देखिए, संसद से सड़क तक और कल सुनना मुझे, तो ऑप्शन ए सही उत्तर है। धूमिल की प्रसिद्ध रचनाओं में संसद से सड़क तक और कल सुनना मुझे हैं। अगला प्रश्न है, वह विकल्प छाटिए जिसमें खड़ी बोली के महाकाव्यों के नाम हो। तो आप देख सकते हैं, अगर जो ऑप्शन डी का आप चुनाव करेंगे दोस्तों, जिसमें साकेत, कामायनी और प्रिय प्रवास हैं, तो ये खड़ी बोली के महाकाव्यों के नाम हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का प्रिय प्रवास 1914 में, मैथिली शरण गुप्त का साकेत 1931 में और कामायनी 1936 में जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखित खड़ी बोली का महाकाव्य है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। आप देखिए, कुआनो नदी सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, ये आपका सही सुमेलित है। सतपुड़ा के जंगल भवानी प्रसाद मिश्र सही सुमेलित है। संसद से सड़क तक नागार्जुन, ये नागार्जुन नहीं बल्कि धूमिल की रचना है। और देखिए, रामदास की हत्या रघुवीर सहाय सही है। तो ऑप्शन सी आपका सही सुमेलित नहीं है। संसद से सड़क तक काव्य रचना सुदामा पांडे धूमिल की है और शेष रचनाएं सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी कृति नागार्जुन द्वारा रचित नहीं है? पाषाणी, रविंद्र के प्रति, चंदना और कला और बूढ़ा चांद। तो सही उत्तर है कला और बूढ़ा चांद दोस्तों ये नागार्जुन द्वारा रचित नहीं है बल्कि सुमित्रा नंदन पंत द्वारा रचित काव्य है। पाषाणी, रविंद्र के प्रति और चंदना ये नागार्जुन की कृतियां हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी रचना नागार्जुन की नहीं है, आपको बताना है। ऑप्शन है तुम्हें सौंपता हूँ, तुमने कहा था, प्यासी पथराई आंखें और युगधारा। तो सही उत्तर है तुम्हें सौंपता हूँ। दोस्तों तुम्हें सौंपता हूँ ये नागार्जुन की नहीं बल्कि त्रिलोचन शास्त्री की रचना है, जबकि तुमने कहा था, प्यासी पथराई आंखें, युगधारा ये नागार्जुन की प्रसिद्ध कृतियां हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हिंदी साहित्य का अतीत किसने लिखा है? ऑप्शन देखते हैं, डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, डॉक्टर रामकुमार वर्मा या डॉक्टर राहुल सांकृत्यायन। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। दोस्तों हिंदी साहित्य का अतीत भाग एक और दो आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का आलोचनात्मक ग्रंथ है। इनके अन्य आलोचनात्मक ग्रंथों में देखिए बिहारी की वाग विभूति, वांग्मय विमर्श, हिंदी का समसामयिक साहित्य और हिंदी नाट्य साहित्य का विकास है। शुक्ल जी ने अपनी आलोचना के लिए सगुणोपासक भक्त कवियों को चुना तो मिश्र जी ने रीतिकालीन कवियों को चुना है और बिहारी और घनानंद उनके प्रिय कवि हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदी साहित्य का अतीत भाग एक और दो साहित्य इतिहास ग्रंथ के लेखक कौन हैं? तो उत्तर है ये हैं विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र दोस्तों हिंदी साहित्य का अतीत भाग एक और दो साहित्य इतिहास ग्रंथ के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का अतीत शीर्षक से पुस्तक के लेखक कौन हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर है हिंदी साहित्य का अतीत शीर्षक पुस्तक के लेखक आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आ जाते हैं, हिंदी साहित्य का अतीत नामक इतिहास ग्रंथ के रचनाकार का नाम क्या है, आपको बताना है। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा या गणपति चंद्र गुप्त। तो आप जानते हैं विश्वनाथ प्रसाद मिश्र दोस्तों हिंदी साहित्य का अतीत नामक इतिहास ग्रंथ के लेखक हैं।
अगले प्रश्न पर आते हैं, अंगवधु किसकी रचना है? बताएं, अंगवधु किसकी रचना है? गरीबदास, मिस्कीन दास, मलूक दास या दादू दयाल? तो सही उत्तर है मलूक दास। सही उत्तर है दादू दयाल। आप देखिए ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अंगवधु दादू दयाल का प्रसिद्ध काव्य संग्रह है। वे कबीर की विचारधारा से प्रभावित थे और निर्गुण भक्त कवि होने पर भी उन्होंने ईश्वर के सगुण स्वरूप को मान्यता दी है। उनकी काव्य भाषा ब्रज भाषा है, जिसमें राजस्थानी और खड़ी बोली के शब्दों का मिश्रण भी मिलता है। उनकी भाषा कबीर की अपेक्षा सरल और बोधगम्य है। उनके बावन शिष्यों में रज्जब और सुंदरदास सर्वप्रमुख थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी रचना नानक की नहीं है? आपको बताना है। असा दीवार, अंगवधु, रहिरास या सोहिला? तो सही उत्तर ऑप्शन बी अंगवधु। दोस्तों, गुरु नानक देव सिख संप्रदाय के मूल प्रवर्तक और आदि गुरु थे। गुरु नानक की प्रमुख रचनाओं में जपू जी, असा दीवार, रहिरास और सोहिला हैं। नसीहतनामा गुरु नानक की महत्वपूर्ण रचना है और अंगवधु संत कवि दादू दयाल की रचना है। दादू दयाल के शिष्य रज्जब ने अंगवधु का संपादन किया था। अगले प्रश्न पर आते हैं, आत्मबोध किसकी रचना है? आपको बताना है। जालंधरनाथ, गोरखनाथ, मत्स्येंद्रनाथ या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर क्या है दोस्तों? सही उत्तर है आत्मबोध नामक ग्रंथ के रचनाकार गोरखनाथ हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आत्मबोध नामक ग्रंथ के रचनाकार हठ योग के प्रवर्तक गोरखनाथ हैं। इनकी अन्य रचनाओं में शब्दी, पद, प्राण संकली, शिष्या दर्शन, नरवैबोध, अभय मात्रा जोग और पंद्रह तिथि, सप्तवार, मच्छिंद्र गोरख बोध, रामावली, ज्ञान तिलक, ज्ञान चौतीसा और पंचमात्रा आदि हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, आत्मबोध किसकी रचना है? तो आप जान गए हैं कि गोरखनाथ की रचना है। और आज के वीडियो का जो अंतिम प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना हिंदी भाषा का प्रकाशन वर्ष कब है? 1865, 1890, 1885 या 1850? तो सही उत्तर ऑप्शन बी 1890। दोस्तों, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना हिंदी भाषा का प्रकाशन 1890 में हुआ। भारतेंदु को हिंदी नवजागरण का अग्रदूत माना जाता है। इन्होंने हिंदी गद्य की अनेक विधाओं को समृद्ध किया है। और आप भारतेंदु हरिश्चंद्र की कृतियों में देखेंगे तो नाटकों में नील देवी, विद्या सुंदर, प्रेम जोगिनी, सती प्रताप, काव्य भक्त में काव्य भक्त सर्वस्व, प्रेम मालिका और देखिए प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग इनके काव्य हैं। प्रेम पला, प्रेम प्रलाप, होली, वर्षा विनोद, फूलों का गुच्छा और प्रेम फुलवारी इनके महत्वपूर्ण काव्यों का संग्रह है। और इन्होंने कवि वचन सुधा का उन्नीस सौ अड़सठ में संपादन किया। हरिश्चंद्र मैगजीन उन्नीस अठारह सौ तिहत्तर में।
और आप देख सकते हैं दोस्तों 1874 में ये संपादक कवि वचन सुधा ये अठारह सौ अड़सठ हो जाएगा दोस्तों। 1873 में हरिश्चंद्र मैगजीन और बाला बोधिनी का प्रकाशन जो है ये आप देखिए 1874 में हुआ था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने हिंदी के प्रमुख रचनाएं एवं रचनाकारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। दोस्तों ये प्रश्न TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, केंद्रीय विद्यालय संगठन, इसके अलावा आप देखिए उत्तराखंड और राजस्थान आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाले विभिन्न परीक्षाओं के लिए भी उपयोगी है। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।